गाइस आज की अपनी इस वीडियो में मैं आपको पांच typography tips देने वाला हूं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हर एक ग्राफिक डिज़ाइनर्स के लिए। अगर आप मेरे इन पांचों tips को फॉलो करते हुए अपने डिज़ाइन को क्रिएट करते हो तो जो आपका डिज़ाइन है वो देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल और काफ़ी ज़्यादा आई कैचिंग लगेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो गाइस जो मेरा नंबर वन टिप है आपके लिए वो है कि आपके जो हेडिंग है या फिर जो टाइटल है उसका एक प्रॉपर साइज़ होना, क्योंकि जो टाइटल है वही हमारे डिज़ाइन की जान होता है। अगर हम लोग उसको ठीक से साइज़ में नहीं रखते हैं तो हमारा डिज़ाइन देखने में उतना ज़्यादा खास नहीं लगता है। तो आप सपोज़ मेरे पास एक ये लिखा हुआ है डिज़ाइनिंग वर्कशॉप और मैं इसको अपना टाइटल बनाना चाहता हूँ, तो इसके लिए मुझे कैसे इसको टाइटल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्या इसका साइज़ रखना चाहिए। तो जैसे कि डिज़ाइनिंग वर्कशॉप है तो मैं जो इसमें डिज़ाइनिंग वर्ड है इसको बड़ा रखना चाहता हूँ वर्कशॉप से, तो अब मुझे कितना बड़ा रखना चाहिए। तो हमेशा गाइज ये जो है मेरा बड़ा वाला साइज़ ये इससे नीचे वाले साइज़ से ढाई गुना बड़ा होना चाहिए। सपोज़ ये अभी ट्वेंटी पीटी का है तो इसका जो एक्यूरेट साइज़ होना चाहिए वो यहाँ पे होना चाहिए फिफ्टी, क्योंकि अगर मैं ट्वेंटी का डबल करूँ तो वो हो गया हमारा फोर्टी और ढाई गुना हो गया मेरा फिफ्टी। तो मैं यहाँ पे इसको कर दूंगा फिफ्टी। अब आप देखेंगे कि देखने में लग रहा है कि हाँ ये हमारा एक टाइटल या फिर हेडिंग है और हेडिंग के नीचे यहाँ पे एक सब हेडिंग है। तो इस तरीके से आपको अपने किसी भी टाइटल को या फिर हेडिंग को लिखना है कि नीचे वाला जो साइज़ है उससे ढाई गुना बड़ा आपका ये साइज़ होना चाहिए। आप इसको यहाँ पे और ज़्यादा बोल्ड या फिर ब्लैक भी रख सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको ढाई गुना कैसे करना है वो जानना है तो देखें आप यहाँ पे ये ट्वेंटी पीटी का है, आपको इसको ढाई गुना बढ़ाना है तो आप यहाँ पे सिंपली प्रेस करेंगे स्टार और 2.5 करके एंटर कर देंगे तो ऑटोमेटिकली कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा। इसी तरीके से आपका कितना भी साइज़ हो आप स्टार 2.5 कर देंगे तो वो ढाई गुना बढ़ जाएगा। तो इस तरीके से गाइज हम अपना टाइटल लिख सकते हैं। तो गाइज जो मेरे पास आपके लिए सेकंड टिप है वो ये है कि आपको हमेशा वो फॉन्ट यूज़ करने चाहिए जिसकी आपके पास पूरी फैमिली हो। जैसे कि मेरे पास यहाँ पे रोबोटो की पूरी फैमिली है। अगर हम पूरी फैमिली के साथ फॉन्ट को यूज़ करते हैं तो हमारे को ज़्यादा फॉन्ट यूज़ नहीं करने होते, हम एक ही फॉन्ट का वेरिएशन यूज़ कर सकते हैं। जैसे मेरे पास यहाँ पे रोबोटो ब्लैक है, बोल्ड है, मीडियम, रेगुलर, लाइट और थिन। तो इस टाइप से आप फॉन्ट यूज़ करें। आपको जो भी फॉन्ट डाउनलोड करना है उसकी पूरी फैमिली डाउनलोड करें और इन फॉन्ट को ही आप अपने डिज़ाइन में यूज़ करें। जहाँ पे भी आपको कॉन्ट्रास्ट देना है वहाँ पे आप बोल्ड का और यहाँ पे लाइट का यूज़ करके कॉन्ट्रास्ट दे सकते हैं। तो इससे ये होगा कि आप कम से कम फॉन्ट यूज़ करेंगे। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ कि आप दो फॉन्ट से ज़्यादा किसी भी डिज़ाइन में यूज़ ना करें। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा रिक्वायरमेंट है तो आप तीन फॉन्ट यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं जैसे कि दो ही फॉन्ट यूज़ करता हूँ। लेकिन मैं दो फॉन्ट इसीलिए यूज़ कर पाता हूँ क्योंकि मैं वही फॉन्ट अपने डिज़ाइन में यूज़ करता हूँ जिनकी मेरे पास पूरी फैमिली होती है। तो गाइस जो मेरी थर्ड टिप है आप लोगों के लिए वो ये है कि आपको अपनी typography में कॉन्ट्रास्ट देना आना चाहिए या फिर आपको फॉन्ट पेयरिंग आनी चाहिए। अब जैसे कि मेरे को इन दोनों फॉन्ट में कॉन्ट्रास्ट देना है तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा कि मैं इसको कर दूंगा यहाँ से बड़ा, अराउंड इसको कर देता हूँ मैं हंड्रेड पिक्सल्स का।
ठीक है। और इसकी जो स्पेसिंग है उसको कर देता हूँ यहाँ से कम, अराउंड माइनस सेवेंटी फाइव। अब ये जो वर्कशॉप है तो ये मेरा सैंस सेरिफ फॉन्ट है। अब जो मैं वर्कशॉप रखना रखूँगा यहाँ पे उसको सेरिफ फॉन्ट में रखूँगा, जैसे कि टाइम्स। तो आपको इस तरीके से यहाँ पे अपना कॉन्ट्रास्ट देना आना चाहिए कि हमेशा जैसे ही आप यहाँ पे कोई भी हेडिंग जो सैंस सेरिफ फॉन्ट में लिखते हैं उसके नीचे जो भी आप सब हेडिंग लिखें वो एक सेरिफ फॉन्ट में लिखें, तो इससे जो आपका हेडिंग है, जो भी टाइटल है, वो देखने में काफ़ी ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट फील कराता है। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको यहाँ पे इसका फॉन्ट चेंज करना है, जैसे कि मैं यहाँ पे एक स्क्रिप्ट फॉन्ट ले लेता हूँ, ये जिसे हम कर्सिव फॉन्ट भी बोलते हैं ये। तो अब कर्सिव फॉन्ट के साथ में अगर आपको रखना है नीचे सब हेडिंग, तो आपको इसके लिए सैंस सेरिफ फॉन्ट का यूज़ करना पड़ेगा। जैसे कि मैं यहाँ पे रोबोटो का यूज़ करने वाला हूँ फिर से। तो इस तरीके से हम लोग अपने जो भी हमारी typography है उसमें कॉन्ट्रास्ट दे सकते हैं कि हमारे को जब भी सैंस सेरिफ फॉन्ट का यूज़ करना है तो उसके साथ में सेरिफ फॉन्ट नीचे हम लोग लगा सकते हैं। अगर मैं स्क्रिप्ट फॉन्ट का यूज़ कर रहा हूँ, जो मेरा कर्सिव फॉन्ट है, उसके साथ में मैं हमेशा सैंस सेरिफ फॉन्ट का यूज़ करूँगा। तो गाइज़ ये मेरी थर्ड टिप थी जो कि काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है और अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो जो आपका टाइटल है वो देखने में काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगेगा। तो गाइज जो मेरी फोर्थ टिप है वो ये है कि जो आपकी स्पेसिंग है बिटवीन लाइन और पैराग्राफ वो बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल होनी चाहिए। वो आपको पता होना चाहिए कि हमारे को कितनी स्पेसिंग रखनी है। सपोज ये मेरे पास एक यहाँ पे नॉर्मल फॉन्ट लिखा हुआ है जो कि कैप्स नहीं है, मैंने टाइटल केस में कर रखा है इसको, तो इनकी स्पेसिंग तो इतनी सही लग रही है, लेकिन मैं जैसे ही इनको यहाँ पे कैप्स कर देता हूँ तो कैप्स में आप देखेंगे कि इनकी क्या है, स्पेसिंग काफ़ी ज़्यादा है। तो ये स्पेसिंग का हमारे को ध्यान रखना और इनकी स्पेसिंग कुछ इतनी होनी चाहिए, मतलब कि जो इनकी नॉर्मल स्पेसिंग आती है, अगर मैं इसको कट कर दूं यहाँ पे और इसी डिज़ाइनिंग के आगे ही लिखूं यहाँ पे एंटर करके, और यहाँ पे मैंने इसको कर रखा है ऑटो, तो आपकी जो ऑटो स्पेसिंग आएगी ये फुल कैप्स में सही नहीं लगती, तो इसके लिए हमेशा आपको इसको माइनस में करना होगा। तो ये हमेशा आप इतनी इसको रख सकते हैं, लेकिन अगर आपका ये ऐसे कैप्स में नहीं है तो आप इसको खोल सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपने फॉन्ट को यहाँ पे स्पेसिंग में रखा है, कैपिटल में रखा है, तो जो इसकी स्पेसिंग है वो हमेशा आपको यहाँ पे डाउन रखनी चाहिए। इसके अलावा जैसे कि आपने अब इसके नीचे कुछ और टाइप करना है, सपोज कोई भी आपका कंटेंट है जो आपको यहाँ पे लगाना है और ये, ठीक है। अब इनके बीच में भी एक प्रॉपर स्पेसिंग होनी चाहिए। ये अगर मैं यहाँ पे रख दूंगा तो ये सही नहीं लगेगा। जैसे कि हम कोई भी बात करते हैं तो उसके बीच में एक पॉज लेते हैं, तो पॉज वैसे ही हमारे को कंटेंट में भी फील करना होता है कि हमने यहाँ पे एक चीज़ बोल दी, अब इसका जो थोड़ा कंटेंट है वो एक स्पेसिंग के बाद रखूँ। अब जो इसमें सपोज यहाँ पे कोई बटन आएगा तो वो भी एक स्पेसिंग के बाद में होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि सारी चीज़ें एक साथ में मिक्स हो रखी हों। जैसे कि अगर मैं ये भी यहाँ पे रख दूँ और ये कुछ ऐसे कर दूँ तो ये देखने में उतना ज़्यादा सही नहीं लगेगा। लेकिन मैं अगर इसको ऐसे प्रॉपर स्पेसिंग के साथ रखूँ तो ये देखने में काफ़ी ज़्यादा सही लगेगा। तो इस स्पेसिंग का भी ध्यान आपको रखना चाहिए कि जब आपका एक वर्ड, एक आपका जो भी कंटेंट है वो ख़त्म होता है तो जो उसके बाद में सेकंड कंटेंट आता है उन दोनों के बीच में काफ़ी सही सी स्पेसिंग होनी चाहिए। तो गाइज जो मेरी लास्ट टिप है आप लोगों के लिए वो है टेक्स्ट का अलाइन होना। गाइज मैंने काफ़ी डिज़ाइनर्स को देखा है कि वो डिज़ाइन तो काफ़ी अच्छा बनाते हैं लेकिन अपना जो टेक्स्ट है उसको ठीक से अलाइन नहीं कर पाते हैं। तो इसके लिए मैं आपको एक बेसिक तरीका बता देता हूँ कि हम लोगों को कैसे अलाइनमेंट करनी चाहिए। तो अगर सपोज आपको कोई भी टेक्स्ट अपने लेफ्ट में रखना है तो उसकी जो अलाइनमेंट है वो हमेशा लेफ्ट में होनी चाहिए। अगर मैं इसको देखो यहाँ पे सेंटर में कर दूँ तो देखने में इतना ज़्यादा सही नहीं लगेगा, या फिर मैं इसको राइट कर दूँ तो भी सही नहीं लगेगा। तो अगर आपको लेफ्ट में रखना है टेक्स्ट तो उसकी अलाइनमेंट होनी चाहिए आपकी लेफ्ट, अगर आपको सेंटर में रखना है तो उसकी अलाइनमेंट होनी चाहिए सेंटर, और अगर आपको यहाँ पे रखना है राइट में तो उसकी अलाइनमेंट होनी चाहिए राइट। तो इस तरीके से आप किसी भी जो भी आपका टेक्स्ट है उसको अलाइन कर सकते हैं। मतलब कि अगर आपने टेक्स्ट को लेफ्ट में लिखा है तो उसकी अलाइनमेंट हमने लेफ्ट रखी है, सेंटर है तो सेंटर है, और राइट में रखा है तो राइट अलाइनमेंट है। तो गाइज ये मेरी पांच टिप थी। अगर आप इन पांचों टिप्स को फॉलो करते हो और अपने डिज़ाइन बनाते हुए इन पांचों टिप्स को अपने डिज़ाइन में इंप्लीमेंट करते हो तो जो आपका डिज़ाइन है वो देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल लगेगा और उसमें कहीं पे भी typography की आपको प्रॉब्लम नहीं लगेगी। तो गाइस अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को SBSCRIBE करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।